सारी ज़िंदगी लोग बाग यही सोचकर निकाल देते हैं कि चार लोग क्या बोलेंगे। वही चार लोग अंत में बोलते हैं, राम नाम सत्य है। जो लोगों के मत की परवाह करता है, वो दो कौड़ी का होकर मरता है। सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग। जय सिया राम। मॉर्निंग ट्रेनिंग की शुरुआत में करी रनिंग, उसके बाद बॉडी को अच्छी तरीके से वार्म अप और स्ट्रेच किया। सीढ़ियों पर लगाए स्प्रिंट, स्प्रिंट के साथ ही किए फ्रॉग जंप। इससे लेग्स काफ़ी हद तक मजबूत हो जाते हैं। तब तक आ गए सूर्यदेव। सूर्यदेव को किया नमस्कार। फिर मैंने लगाए सपाटे। सपाटे लगाने के साथ ही मुझे लगी प्यास। मैंने अपने स्टाइल में खोला ढक्कन, पिया पानी, मॉर्निंग वर्कआउट किया समाप्त और मैं निकला घर की ओर। घर से लाया केटली, चला डेयरी पर, लाया दूध, पिया दूध। फिर मैं निकला खेतों की ओर। आज पूरे दिन किया चने की फसल को इकट्ठा। ये काम जितना आसान दिखता है उतना आसान है नहीं। तेज धूप के अंदर इन पोटलों की वेट के साथ बार बार घूमना और ऐसी उबड़ खाबड़ जगहों पर चलना बहुत ही मुश्किल होता है। साथ ही पसीने और खुजली की प्रॉब्लम बनी रहती है। इस काम के सामने सारे वर्कआउट फेल हैं। पूरे दिन हार्डवर्क करने के बाद शाम तक चनों का एक बड़ा सा झोला लग गया। फिर मेरे मन को मिला सुकून। इतनी मेहनत के बाद पानी भी अमृत लग रहा था। खेतों में ठंडी छाँव में और खटिया पर सोने का आनंद ही कुछ अलग है। पूरे दिन काम करके शरीर हो गया थकान से चकनाचूर। थकान मिटाने के लिए माँ ने बनाई चाय और खेतों में खाने पीने का आनंद ही कुछ अलग है। चाय पीकर मैंने मिटाई थकान, फिर धोए हाथ मुंह, निकला घर की ओर। घर आकर नहाया धोया, नहा धोकर हुआ रेडी। फिर मैं निकला प्रभु के धाम। आकर प्रभु के धाम बोला प्रभु को जय सिया राम।